Hi everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम करने जा रहे हैं Toned leg workout. स्टार्ट करते हैं Side Leg Raises में, जिसमें आपको सीधे खड़े हो जाना है। आपको एक एक करके अपने पैरों को जितना हो सके ऊपर की तरफ लेके जाना है और फिर नीचे लेके आना है। कंटिन्यू हम इस एक्सरसाइज को 60 सेकेंड तक रखेंगे। अगर आप यह एक्सरसाइज कंटिन्यू 30 डेज तक करते हैं तो आपकी जो बट्स हैं उसके फैट कम हो जाएंगे, आपके थाई के फैट कम होंगे, आपका लेग स्ट्रांग होगा। एंड हमारा नेक्स्ट है calf raises. Calf raises से हमारे, जैसे आप देख रहे हैं, स्टैंडिंग पोजीशन पे हमें खड़े हो जाना है एंड अपने पैरों को ऊपर की तरफ उठाते हुए अपने पंजों के बल हमें खड़े होना है। इससे हमारा स्टैंडिंग जो टाइमिंग होता है उसमें इम्प्रूवमेंट आता है। अगर आप बहुत टाइम तक खड़े होकर काम नहीं कर सकते हैं तो आप अगर इस स्ट्रेचिंग को, इस एक्सरसाइज को करते हैं तो आपको बहुत रिलैक्स मिलेगा और आपका स्टैंडिंग टाइम भी इम्प्रूव होगा। एंड हमारा नेक्स्ट है Twist Squat. अगर आपके पैरों में बहुत ज़्यादा पेन रहता है एंड आपके नी में पेन रहता है, आपके कॉफ में पेन रहता है, तो इस एक्सरसाइज के आप अपने पेन को ख़त्म कर सकते हैं और अपने लेग को बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं एंड अपने जो नी पेन है उससे रिलैक्स हो सकते हैं। कंटिन्यू हम इस एक्सरसाइज को भी 60 सेकंड तक ऑन रखेंगे। बहुत आराम से करना है, बहुत केयरफुल होके करना है, बिल्कुल स्पीड में या बहुत जल्दबाजी में नहीं करना है। नेक्स्ट है lunges with leg lift. यह भी हमारे हिप ओपनिंग के लिए, हमारे थाई फैट के लिए, साथ में हमारे लेग की फैस जो हमारी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, हमारा लचीलापन है पैरों का, उसको इम्प्रूव करने के लिए यह एक्सरसाइज बहुत ही अच्छी होती है। अगर आपके पैर बहुत ज़्यादा खुलते नहीं हैं, बहुत ज़्यादा मूव नहीं कर पाते हैं, तो इस एक्सरसाइज के आपके पैर मूव भी बहुत अच्छे से करेंगे और आपकी जो हिप ओपनिंग है उसमें भी बहुत हेल्प करता है। आज हमने आपके साथ जो एक्सरसाइज शेयर की है particular leg and toned workout है, विदाउट इक्विपमेंट, बिना किसी सामग्री के वर्कआउट के यह एक्सरसाइज मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। उम्मीद करती हूँ गाइस आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिएगा और बहुत सारा अपना प्यार दीजिएगा। चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मैंने बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो आपके साथ शेयर किए हैं। एंड नेक्स्ट है हमारा Reverse Lunges.
Leg raises, इसमें भी हम अपने पैरों को बहुत केयरफुल होके करना है गाइस, बहुत ही कॉन्सेंट्रेट होके करना है। अपने पैरों को आगे की तरफ ले जाना है, ऊपर उठाना है जितना हो सके, फिर उसके बाद बैक ले जाना है। एक एक करके हम करेंगे क्योंकि इस एक्सरसाइज में बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन की लगेगा हमारा, बहुत ज़्यादा हमारा बॉडी के साथ हमारा माइंड भी एकदम स्थिर होना चाहिए, जिससे हम इस एक्सरसाइज को आसानी से कर सकें। यह भी हमारे थाई पैड के लिए और हमारे हिप ओपनिंग के लिए, साथ में हमारे नी के लिए बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज है। साथ में हमारा जो है लेग स्ट्रॉन्ग होता है, उसमें जो फ्लेक्सिबिलिटी है उसमें भी इम्प्रूवमेंट आता है और हमारा फैट लॉस भी होता है। हम बीच-बीच में फाइव टू टेन सेकेंड का रेस्ट ज़रूर लेंगे। एंड हमारा नेक्स्ट है कोस्टल लैंग्वेज। कोस्टल लैंग्वेज में हम अपने पैरों को बैक करेंगे, लेकिन हम अपने पैरों को अगर हम लेफ़्ट कर रहे हैं तो राइट साइड करेंगे और राइट वाला लेफ़्ट साइड को अपने पैरों को बैक में ले जाएंगे। बहुत केयरफुल होके करना है गाइस, इस पे बहुत ज़्यादा आपका जो एनर्जी है लगने वाली है। आप अगर आपके पहली बार कर रहे हैं तो आपके पैरों में हो सकता है पेन भी हो, तो बहुत आराम से करें, बहुत केयरफुल होके करें, धीरे धीरे करें और धीरे धीरे सीखते रहें। एंड नेक्स्ट है हमारा Side Lunge. अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं, आपको नहीं ध्यान में आ रहा, नहीं समझ में आ रहा है, तो आप वीडियो को पॉज करके बहुत ध्यान से एक एक स्टेप देखिए, उसके बाद करिए। बहुत रिलैक्स होके करना है, बहुत आराम से करना है, क्योंकि लेग वर्कआउट बहुत ही एनर्जी वाली वर्कआउट होती है। इसमें आपको बहुत ही जल्दी, अगर आपके बॉडी वेट बहुत है तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, आपको थकान भी बहुत लगेगी, तो बहुत आराम से करना है। एक एक एक्सरसाइज आप दो एक्सरसाइज कर सकते हैं, आगे आगे देखते रहें और बहुत ध्यान से एक्सरसाइज को करते रहें। नेक्स्ट है Side Squats. Side Squats में भी यह हमारे हिप ओपनिंग के, थाई फैट लॉस के लिए, हमारा नी उसके पेन को रिलीव करने के लिए, हमारे नी के जो इंटरनल पार्ट्स में पेन होता है उसको भी रिलैक्स करता है। तो बहुत आराम से करें। जिसको भी, अ, पैरों के मूवमेंट अच्छे नहीं हैं, चलने फिरने में प्रॉब्लम होती है, बैठने में प्रॉब्लम होती है, उनके लिए यह बेस्ट एक्सरसाइज होती है। आपको चाहे तो आप किसी का सपोर्ट लेके भी इस एक्सरसाइज को कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा Knee Raise Stretching. Knee Raise Stretching भी हमारे नी के पेन को ख़त्म करता है। साथ में हमारा अगर आपका पैर ऊपर की तरफ मूव नहीं कर पाता है तो उसके लिए भी यह बेस्ट एक्सरसाइज होती है। पैरों की मूवमेंट के लिए बहुत ही आराम से, बहुत ही रिलैक्स होकर एक्सरसाइज की जा सकती है। इसको किसी भी एज ग्रुप के लोग कर सकते हैं। एंड हमारा नेक्स्ट है नी सर्कल। नी सर्कल भी अगर आपको बैठने में प्रॉब्लम होती है, खड़े होने में प्रॉब्लम होती है, बैठ जाते हैं तो, और आपका जैसे आप बैठ गए तो आप खड़े नहीं हो पाते हैं बिना सपोर्ट के, और आपको खड़े हैं तो बैठना आपको बहुत झटके से बैठ पाते हैं या आराम से नहीं बैठना होता है, तो उसके लिए यह बेस्ट एक्सरसाइज होती है। आपको कंटिन्यू फिफ्टीन डेज़ तक इस एक्सरसाइज को करना है। इससे आपके बैठने में और खड़े होने में बहुत ही अच्छे से इम्प्रूव होगा। आप बिना सपोर्ट के खड़े हो सकते हैं और बिना आ, ऐसे धड़ाक से नहीं, बहुत आराम से बैठने में भी आपका वर्क करेगा ये। नेक्स्ट है हमारा हिप सर्कल। हिप सर्कल भी हमारा, क्योंकि हमारा हिप का पूरा जो पैरों का जॉइंट है हमारे हिप से ही होता है, तो उसमें भी आप ये हमारे लेग को रिलैक्स करेगा। हमारे पैरों के जो होती है फ्लेक्सिबिलिटी उसको इम्प्रूव करता है। हमारे चलने फिरने में भी हमारी मदद करता है। तो हम अपने हिप के भी वेट को अच्छा रख सकते हैं, उसके भी जो जॉइंट्स होते हैं उनको भी ओपन करना होता है, तो उसके लिए यह बेस्ट एक्सरसाइज होती है। नेक्स्ट है ankle side to side stretching. जैसे आपके पैर सीधे तो होते हैं, अगर आप खड़े होते हैं तो आपको प्रॉब्लम होती है, अब घूमना है तो आपको पूरे घूमना पड़ता है, उसके लिए भी यह स्ट्रेचिंग है जिससे आपके पैर बहुत आसानी से मूव करेंगे। आप खड़े हैं तो साइड में भी आप अपने पैर को बहुत आराम से मूव कर पाएंगे, उसके लिए यह एक्सरसाइज है। अगर आपको आपकी नी बैठने में साइड में पेन होता है तो इस एक्सरसाइज को करने से आपको उस पेन से रिलैक्स मिलेगा। एंड हमारा नेक्स्ट है Reverse Lunges. Reverse Lunges से जो हमारे थाई के और हिप के और साथ ही साथ हमारे नी के जो पार्ट्स जुड़े होते हैं, इंटरनल पार्ट्स, जैसे आपको पीछे बैठ जाना है, पीछे मूव होने में दिक्कत होती है और आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है खड़े होने में, आपकी स्टैंडिंग टाइमिंग बहुत कम है, आपको खड़े होते हैं तो आपके पैरों में दर्द होता है या किसी प्रकार की चलने फिरने में आपको दर्द होता है, तो उसके लिए यह बेस्ट एक्सरसाइज होती है। बहुत आराम से आप अगर आप इस एक्सरसाइज को करते हैं तो आपके इन सारी प्रॉब्लमों का अंत ज़रूर होगा। एंड नेक्स्ट है जंपिंग स्क्वाट।
जंपिंग स्क्वाट भी हमारे वेट लॉस में बहुत हेल्प करता है लेग के, और हमारे जो पैरों की फ्लेक्सिबिलिटी है, साथ ही साथ हमारे बॉडी की एक्टिविटी को भी अच्छा करता है। उम्मीद करती हूँ गाइस वीडियो पसंद आया है, आपने बहुत सारा एंजॉय किया है, आपको इससे कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिला है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।